अब हम उसी कॉन्सेप्ट की कंटिन्यूएशन में एक और चीज़ देख लेते हैं कि भाई अगर अगले साल ये एनपीओ कंटिन्यू करता है तो क्या होगा। अगर मैं आपको याद दिलाऊं, हमने पिछली क्लास में, पिछले लेक्चर में ये सीखा था कि भाई जब मुझे किसी मेंबर ने सब्सक्रिप्शन के पैसे दिए थे तो वो मेरी सीधी सीधी इनकम बन गई थी और मेरे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में चली गई थी। फिर उसमें से मैंने कुछ खर्चा किया था तो मैंने कहा था जो कुछ बच गया था वो सब अक्यूमुलेटेड फंड में जमा हो गया था और ये फंड ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि अब इस एनपीओ के पास इतने पैसे मौजूद हैं for future expenses. I hope यहाँ तक क्लियर है। अब हम इसको लेके चलते हैं आगे, एक स्टेप आगे। तो बहुत ही केयरफुली सुनिएगा, बहुत ही सोच समझ के ये करना है, क्योंकि आज मैं आप लोगों के अक्रूवल और प्री पेमेंट के कॉन्सेप्ट्स को भी रिवाइज करवाऊंगा। सही जी, बहुत फोकस के साथ। तो हमने ये कहा कि सर अगर हम बात करें continuation with concept of advance and receivable की, तो हमने कहा during the year further seven members join club and paid subscription on January 1 2023। क्या मैं कह सकता हूं कि भाई अगर सेवन न्यू मेंबर्स आए तो मैंने कहा कि भाई हमने एक एंट्री बनाई होगी कैश डेबिट और सब्सक्रिप्शन इनकम क्रेडिट। कितने से सर, अगर मैं सेवन मेंबर्स की बात करूं, सही है जी, और सब्सक्रिप्शन फ़ी हमारी सेम है पच्चीस हज़ार रुपये, तो मैंने कहा ये जो सेवन न्यू मेंबर्स आए मैंने इसको पच्चीस हज़ार रुपये से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया हमारे पास वन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड। ये भी आ गया sir one lakh seventy five thousand. ये हमारी सब्सक्रिप्शन इनकम है इस साल की, बट पूरी इनकम नहीं है, ये पूरी इनकम नहीं है क्योंकि पूरी इनकम तो पूरे मेंबर्स पे आएगी, यानी ये सिर्फ उन मेंबर्स से कमाई हुई इनकम है, सब्सक्रिप्शन इनकम जो कि इस साल भर्ती हुए हैं, ऐड हुए हैं। बात क्लियर है? तो सर पिछले साल कितने मेंबर्स थे? सर पिछले साल हमारे पास दस मेंबर्स आएंगे और अभी भी मेरी प्रिजम्पशन या अजम्पशन यही है कि अभी इस सवाल के अंदर, मेरी इस इलस्ट्रेशन के अंदर हमने मेंबरशिप फ़ी माफ़ की हुई है। यानी मेंबरशिप फ़ी को माफ़ करने का मतलब ये कि हमने कोई at the time of entry कुछ पैसे नहीं लिए उनसे। बात क्लियर है? आगे अब हम बात करेंगे, now we will talk about old members. सही जी। अब यहाँ पे आपने बने रहना है क्योंकि अब बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं जो सवाल में आपको प्रेजेंट मिलेंगे और हमने सोचने का तरीका डेवलप करना है अभी इस क्लास में। अच्छा खैर, हमने ये कहा कि सर हमारे पास टेन मेंबर्स हैं वो, सही है जी, टेन मेंबर्स हैं। अच्छा, अब हम ज़रा रीड कर लेते हैं। Out of ten old members, three members, सही है, didn't pay their subscription till year end and it is still receivable and two members also paid advance for 2024। यानी सर अगर हम ये बात कहें कि ये जो 10 मेंबर्स हैं, हम यहाँ पे चार्ट बना के करेंगे क्योंकि हमें लॉजिकली समझना है। हमने कहा कि सर अगर हम यहाँ पे बात करें तो हम इसको पहले ब्रेक करते हैं, सही है जी। हम इसको ब्रेक करते हैं पहले तो सर ये तीन और सात में, हमने कहा तीन और सात मेंबर्स के अंदर ये आ गया भाई। अच्छा, मैंने कहा अगर मैं इन तीन मेंबर्स की बात करूं तो सर वो कह रहा है कि ये तीन मेंबर्स ने पैसे नहीं दिए साल के आखिर तक। तो मैंने पता है क्या किया होगा, मैंने पता है क्या किया होगा, इन तीन मेंबर्स के लिए सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल को डेबिट किया होगा क्योंकि इन लोगों ने बेनिफिट तो पूरा उठाया है इस पूरे एनपीओ का, यानी आए होंगे, स्विमिंग की होगी, घूमे होंगे, व्हाटसएवर कोई भी एक्टिविटी की होगी इस क्लब के रिलेटेड। बट अगेन मेरा राइट तो स्टेब्लिश हो गया ना, मैंने रिसीवेबल बुक करके और यहाँ पे सब्सक्रिप्शन इनकम को रिकॉर्ड किया होगा, सही है जी। तो मैंने कहा sir I will multiply three by twenty five thousand, तो मेरे पास आ गया सर ये सेवेंटी फाइव थाउजेंड की अमाउंट। ये पिचहत्तर हजार रुपए की इनकम मैंने कमा ली है बट रिसीव नहीं की, that means कि मैंने इसका अक्रूवल बुक किया है। बात क्लियर है? आए जी बकाया मेंबर्स की बात करते हैं, जो मेरे बकाया मेंबर्स हैं वो ये सेवन मेंबर्स हैं, और मैंने ये कहा कि सेवन मेंबर्स के लिए तो मुझे पैसे मिल गए होंगे, कैश डेबिट और subscription income credit, cash debit और सब्सक्रिप्शन इनकम क्रेडिट। अच्छा जी, यानी सर अगर कैश डेबिट करूं, सब्सक्रिप्शन इनकम क्रेडिट करूं, तो मैंने कहा सर ये कैसे करेंगे हम, आपने कहा seven into twenty five thousand, आपने कहा sir seven into twenty five thousand. अच्छा भाई देख लेते हैं, तीन मेंबर्स की बात हो रही थी, ओके। तो मैंने कहा अगर मैं सेवन इंटू, तो ये भी आ गया एक लाख पिचहत्तर हज़ार और ये भी आ गया एक लाख पिचहत्तर हज़ार। अच्छा, क्या मैं आपसे कह सकता हूँ कि कुल मिला के मेरे पास अब इस साल इस एनपीओ के अंदर, इस क्लब के अंदर कितने मेंबर्स हो गए? सर आपने कहा सेवनटीन। मैंने बच्चों इनकम सेवनटीन के सेवनटीन मेंबर्स से ही कमाई है। फर्क सिर्फ इतना है कि मैंने तीन मेंबर से पैसा रिसीव नहीं किया, वो आपके सामने है, वो आपके सामने है। तो सर अब इसमें एक और पंचायत है, वो एक और पंचायत ये है कि वो ये कह रहा है कि भाई फर्दर जो दो मेंबर्स थे, दो मेंबर्स थे पुराने मेंबर्स में से, उन्होंने अगले साल के पैसे भी दे दिए। तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि इन्हीं सेवन मेंबर्स में से होंगे क्योंकि उन्होंने तो पैसे ही पे नहीं किए जो दूसरे वाले हैं। अच्छा, अब मैं ये कहता हूँ कि भाई अगर आपके पास दो मेंबर्स ने एडवांस दिया है, तो क्या मैं कह सकता हूं कि एडवांस के केस के अंदर एंट्री बनती है कैश डेबिट और एडवांस सब्सक्रिप्शन क्रेडिट। अच्छा भैया, हमने कैश डेबिट किया और एडवांस सब्सक्रिप्शन को क्रेडिट कर दिया, कितने से भाई? Two into twenty five thousand. तो हमने कहा भाई two into twenty five thousand equal into पचास हज़ार। अच्छा, अब ज़रा बहुत फोकस होके देखिएगा बच्चों, बहुत फोकस होके देखिएगा। टेक्निकली मैंने ये जो अमाउंट अभी लिखी है पच्चीस हज़ार रुपये, this is not my income, क्योंकि मैंने अभी तक ये अर्न नहीं किया। तो क्या मैं लिख सकता हूँ, क्या मैं ये लिख सकता हूँ कि ये अभी मेरे लिए अनअर्नड है, मैंने इसको लायबिलिटी बना दी। अगेन रिपीट कर रहा हूँ, मेरे लिए बच्चों अभी ये क्या है, अनअर्नड है, मैंने इसको क्या बना दी है, लायबिलिटी बना दी। अच्छा, मैं इसको अर्न कब करूंगा? जब अगले साल ये दो मेंबर्स बेनिफिट ले लेंगे, पर अगले साल ये एक रुपया भी पे नहीं करेंगे, पर जो पैसे आए हैं मेरे पास उसको तो रिकॉर्ड करूँ। यानी समझने की बात यह है कि अगर मुझे एडवांस पैसे मिले हैं तो मैंने कैश को डेबिट करके, कैश को डेबिट करके एक अपना एडवांस सब्सक्रिप्शन का अकाउंट खोला होगा। This is a liability, this is unearned, क्योंकि मैंने अब तक अर्न नहीं किया। अच्छा, अगले साल जब जाऊंगा, अगले साल सब जाऊंगा तो मेरे पास कुल मिला के सत्रह मेंबर्स हैं, तो मैं पैसे कितने लोगों से मांगूंगा? सर मैं पंद्रह मेंबर्स से मांगूंगा। तो ये दो पैसे क्यों नहीं देंगे भाई? ये दो इसलिए पैसे नहीं देंगे क्योंकि ये पिछले साल एडवांस दे चुके होंगे। अब अगले साल जो इसकी एंट्री बनेगी वो सिर्फ ये बनेगी, अनअर्नड सब्सक्रिप्शन इनकम डेबिट, यानी एडवांस सब्सक्रिप्शन डेबिट हो जाएगा और इनकम क्रेडिट हो जाएगी। बात क्लियर है? तो सर ये तो एक फिनोमेना था जो मैंने आपको बताया, ये है बेसिक बैकग्राउंड ऑफ अकाउंटिंग के ये चल रहा होगा। पर सर एग्जाम में किस तरीके से आएगा जरा इस बात का तस्करा कर लेते हैं, इस बात का तस्करा कर लेते हैं। बट अगेन हम अगर पहले यहाँ पर, हम अगर पहले यहाँ पर ये देख लें कि सूरत हाल क्या है, तो अगर मैं आपसे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट की बात करूं, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट की बात करूं, सही जी, तो बच्चों इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट के अंदर you are well aware कि मुझे यहां पे दिखानी है सब्सक्रिप्शन इनकम, और वो सब्सक्रिप्शन इनकम आपने कैसे निकाली सर? एक तो ये आ गई एक लाख पचहत्तर हजार, वन सेवेंटी फाइव थाउजेंड मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ये है न्यू मेंबर्स की, सही है जी। मैंने आपको बताया ये न्यू मेंबर्स हैं, इन्होंने पैसे दिए, जितने पैसे दिए उतने फायदा ले लिया, कहानी खत्म। मैंने कहा इसमें प्लस करूं तीन मेंबर्स की सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ये इनकम तो है, ये इनकम तो है, बट ये है अक्रूवल।
of three members. इन लोगों ने फ़ायदा ले लिया, पैसे नहीं दिए। अच्छा भाई, फिर हमने क्या कहा, इसके बाद हमने इसमें प्लस किया एक लाख पचहत्तर हज़ार। अच्छा भाई, जो एक लाख पचहत्तर हज़ार है, मैंने कहा कि भाई ये ओल्ड मेंबर्स हैं, इन्होंने सर पैसे भी दिए, बेनिफिट भी ले लिया। अच्छा तो सर जो बकाया पैसे आए, जो ये जो दो मेंबर्स हैं इन्होंने पैसे दिए, इसको आप इनकम बनाएंगे? ये जो आपने दो मेंबर्स ने पचास हज़ार रुपये दिए, इसको इनकम बनाएंगे? नहीं, क्योंकि लायबिलिटी की इनकम कब बनेगी? अगले साल। खाली एडवांस में आपको पैसे मिले। तो क्या मैं कह सकता हूँ बच्चों, क्या मैं कह सकता हूँ कि एक लाख पचहत्तर हज़ार और एक लाख पचहत्तर हज़ार और प्लस पचहत्तर हज़ार हमारे पास आ गया फोर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। मैंने कहा sir four twenty five thousand की आपकी टेक्निकली एक सब्सक्रिप्शन इनकम आ गई। फोर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की आपके पास आ गई सब्सक्रिप्शन इनकम। उसको यूं भी देख सकते हैं हम कि मेरे पास अगर सेवनटीन मेंबर्स हैं और सेवनटीन मेंबर्स में से एक से मैं पच्चीस हज़ार रुपये लेता हूँ तो कुल मिला के चार पच्चीस की इनकम बनती है। बस फ़र्क इतना है कि उसमें से तीन लोगों ने पैसे नहीं दिए और दो लोगों ने एडवांस दे दिए, तो वो अगले साल इनकम बनेगी, इस साल का एडवांस है। I hope आपको यहाँ तक क्लैरिटी होनी चाहिए, यहाँ तक कोई पंगा नहीं है। ये तो हो गई इनकम एंड एक्सपेंडिचर की बात, ये तो हो गई इनकम एंड एक्सपेंडिचर की बात। मैंने अभी सिर्फ ये सिखाया है कि चल क्या रहा है। अभी इसको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कनेक्ट करूंगा क्योंकि मुझे पता है ये जिंदगी का अजाब बन जाता है, पर लॉजिकली लेके चलते हैं। मैंने कहा सर आगे आ जाएं। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि मेरे पास रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट के अंदर, सही है जी, रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट के अंदर, सही है जी, ओपनिंग बैलेंस कितना था बच्चों? ओपनिंग बैलेंस, तो आपने कहा सर आपके रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट के अंदर ओपनिंग बैलेंस कैश का था दो लाख दस हजार रुपये का, दो लाख दस का। अच्छा, आपके पास जो सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड हुई वो कितनी हुई? अब मैं बहुत फोकस होकर आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड, मैं कह रहा हूँ ये रिसीट और पेमेंट अकाउंट है, यहाँ पे पैसा आता है, यहाँ से पैसा जाता है। तो मैं कह रहा हूँ कि भाई आपके पास यहाँ पर रिसीट अकाउंट के अंदर पैसे सब्सक्रिप्शन के नाम पे कितने आए? तो मैंने कहा कि भाई सब्सक्रिप्शन के नाम पे जो पैसे आए हैं मेरे पास, मैंने कहा वो मुझे सेवन न्यू मेंबर्स ने दिए हैं, सेवन ओल्ड मेंबर्स ने दिए हैं, सही जी, और टू ओल्ड मेंबर्स ने दिया है एडवांस फॉर करंट ईयर और ये भी फॉर करंट ईयर। यानी मैंने कहा कि भाई जो सेवन न्यू मेंबर्स थे उन्होंने करंट ईयर के पैसे दिए, सात पुराने मेंबर्स थे उन्होंने करंट ईयर के पैसे दिए, और दो पुराने मेंबर थे उन्होंने अगले साल के पैसे दिए, एडवांस दिए। पर आपको पैसे तो दिए हैं ना, ऐसे ब्रेकअप बनाने की नीड नहीं है, मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ। तो क्या मैं कह सकता हूँ कि sir seven into twenty five thousand, एक तो आपको एक पिचहत्तर ये मिला था, सही है जी, फिर एक पिचहत्तर इनसे मिला था, और फिर आपके पास पचास हज़ार रुपये यहाँ से मिला था। तो सर आपने कहा अगर मैं इन सबको सम करूँ तो ये आ गया चार लाख रुपए। तो आपको एग्जाम में जो सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड की अमाउंट दिख रही होगी वो कुल मिला के आपको दी हुई होगी सर चार लाख रुपए की। तो सर यार ये तो आपने गलत कर दिया सर, यहाँ पे इनकम तो आपने चार पच्चीस की रिकॉर्ड की हुई है। अगर आप मतलब बात समझें यहाँ पर, अगर हमने यहाँ पे गलती नहीं की हो तो मैंने कहा seven into twenty five thousand, सही है जी, और मैंने कहा कि भाई इंटू टू प्लस पचास हज़ार जो दो लोगों का, अच्छा ये दो लोगों का एडवांस है। अब देखें चार लाख रुपए आ रहा है। अगर मैं आपसे पूछूं ऐसे कितने मेंबर्स हैं, ऐसे कितने मेंबर्स हैं, अच्छा भाई अगर मैं सेवन न्यू मेंबर्स देखूं तो सेवन न्यू मेंबर्स ने कैश पे किया, सही है जी। फिर ये देखें ये एक पिचहत्तर एक पिचहत्तर हो गया, और एक पिचहत्तर को मैं दो से मल्टीप्लाई करूं तो तीन पचास हो गया, और फिर ये एडवांस आ गया। तो टेक्निकली क्या मैं कह सकता हूं कि मेरे पास कुल मिला के चार लाख रुपए की रिसीट आई है। और अगर ऊपर इनकम देखूं, ऊपर इनकम देखूं तो ऊपर इनकम मेरे पास चार पच्चीस की आई है। सर देखें इसमें फ़र्क इसलिए है क्योंकि ये कैश की बात हो रही है, ऊपर इनकम की बात हो रही है, ऊपर इनकम की बात हो रही है। बात क्लियर है? अच्छा भाई खैर ये तो हो गया रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट। मैं अज्यूम कर रहा हूँ इस, इस वाले सवाल के अंदर कोई पेमेंट नहीं है, इस वाले सवाल के अंदर कोई पेमेंट नहीं है। तो क्या मैं कह सकता हूं कि सर आपके पास जो ओपनिंग बैलेंस था दो दस का, और दो दस के ओपनिंग बैलेंस के अंदर आप टेक्निकली अगर ये चार लाख रुपए ऐड करेंगे जो हमने ऐसे वर्किंग से निकाले, मैं इसको थोड़ा सा साइड में कर लूँ ताकि आप लोगों को बाद में आसानी हो। ये हमारी वर्किंग है टेक्निकली, सही है जी। हमने कहा कि सर इसको अगर मैं टोटल करूं तो आपने कहा चार लाख रुपए प्लस दो दस, ये आ गया छः दस, ऐसा ही है। अच्छा, और अगर मैं, और अगर मैं यहाँ पर बैलेंस शीट बनाऊं अगर मैं बच्चों यहाँ पर बैलेंस शीट बनाऊं तो बैलेंस शीट के अंदर आपका कैश एंड बैंक बैलेंस आ रहा होगा छः दस, क्योंकि ओपनिंग जो आपके पास, प्लीज़ खुदारा सुनना ये बात, ओपनिंग जो आपके पास जो दो दस का कैश मौजूद था उसमें चार लाख रुपए और ऐड हो चुका है। चाहिए जी, तो मैंने कहा छः दस हो गया। मैंने कहा सर आपके पास एक अकाउंट आ रहा होगा सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल, ये आ गया सर सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल। अच्छा, सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल कितना है आपके पास सर? सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल आपके पास है three into twenty five thousand, ये पिचहत्तर हज़ार, क्योंकि देखें ये आपने इनकम तो रिकॉर्ड कर ली है बट आपने पैसे रिसीव नहीं किए हैं, तो ये आपका रिसीवेबल हो गया। अच्छा भाई, फिर मैंने कहा सब्सक्रिप्शन एडवांस, सही जी, सब्सक्रिप्शन एडवांस कितनी है? पचास हज़ार रुपये। अब मैं बना रहा हूँ यहाँ पे अक्यूमुलेटेड फंड, अब मैं बना रहा हूँ यहाँ पे अक्यूमुलेटेड फंड। अच्छा, अब बच्चों मैं अगर अक्यूमुलेटेड फंड बनाऊं तो आपको ये बात तो याद है ना कि ओपनिंग फंड कितना था आपके पास? दो दस, ऐसा ही है बच्चों, जल्दी बताओ ओपनिंग फंड कितना था? दो दस। मैं यहाँ पे बहुत क्लैरिटी से बताऊंगा आपको, ओपनिंग फंड था दो दस का, ये आ गया। अच्छा, इसमें आप profit for the year add कर दें, चार पच्चीस इस साल की कमाई, यानी प्रॉफिट कह रहा हूं मैं इसको, यहाँ पे हम कहते हैं सरप्लस। अच्छा, दो दस को अगर मैं चार पच्चीस में ऐड कर दूं तो मेरे पास आ गया छः पैंतीस। अच्छा, क्या मैं कह सकता हूं कि मैं छः पैंतीस के अंदर अगर पचास हज़ार रुपये ऐड करूं तो ये आ गया सिक्स एटी फाइव थाउजेंड, ये आ गया सर सिक्स एटी फाइव थाउजेंड। और अगर मैं ऊपर का टोटल करूं तो मैं भी ये कहूँगा सिक्स एटी फाइव थाउजेंड। अच्छा, और मैंने आपको ये सिखाया था मैं जो भी कमाता हूँ वो मेरे अक्यूमुलेटेड फंड में जमा हो जाता है। अब अगर मैं आपसे एक बात कहूँ, क्या मैं कह सकता हूँ मेरे पास टोटल एसेट्स छः लाख पिचासी हज़ार रुपये के हैं, ये रहे सिक्स एटी फाइव थाउजेंड के, जिसमें से मैं कह रहा हूँ कि जो सिक्स एटी फाइव थाउजेंड के एसेट्स हैं उसमें से पचास हज़ार रुपये अभी मेरे है ही नहीं, पैसा तो रिसीव कर लिया है but still this is my liability. तो अगर इस टोटल एसेट्स में से मैं अपनी लायबिलिटी माइनस कर दूं तो मेरे पास मेरा अपना फंड बचेगा जिस पे मेरा राइट है, जो कि कहाँ मौजूद होगा, मेरी इक्विटी के अंदर, मेरे फंड के अंदर। क्योंकि यहाँ पे लगाए हुए पैसे, कमाए हुए पैसे अलग नहीं होते हैं, क्योंकि बस जो है वो फंड का है, तो इसलिए अक्यूमुलेटेड फंड छः लाख पैंतीस हज़ार रुपये का आ रहा है। आप बात समझें, देखें फंड के अंदर कमाई हुई इनकम का हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि आपको पैसा रिसीव हो चुका हो।
इस ओवरऑल एग्जाम्पल के अंदर बच्चों आपको मुझे ये सिखाना था कि मैंने इस साल जो भी कमाया, मैंने इस साल जो भी कमाया, चाहे उसका पैसा आ गया हो चाहे आना बाकी हो, दिस इज माय एसेट। और उस, उस पूरे एसेट में से अगर मैं लायबिलिटीज़ को माइनस कर दूं तो मुझे मेरा सरमाया मिल जाता है, that is my accumulated fund. क्योंकि आपने इक्वेशन भी तो सीखी है ना, एसेट्स में से अगर लायबिलिटीज़ माइनस कर दोगे तो आपको आपका कैपिटल मिल जाता है। पर यहाँ पे वो कैपिटल को मैं क्या कहता हूँ, अक्यूमुलेटेड फंड, यानी सबका सब पैसा जो मेरे अब यूजेज के लिए बचा हुआ है। तो सर आपने इस पचास हज़ार रुपये को फंड में क्यों नहीं डाला? क्योंकि ये अभी इनकम नहीं बनी फंड की। बात क्लियर? अगर इनकम बन भी जाती तो डिस्ट्रीब्यूट तो नहीं करूंगा ना, उसको कहाँ फेंक दूंगा फंड में। I am waiting for the time कि अगले साल वो बंदा इसके बेनिफिट्स ले ले। बात क्लियर है? तो सर ऑल टुगेदर अगर मैं ये कहूँ, क्या हम ये बात कहें कि आज तक छः लाख दस हज़ार रुपये इस फंड को रिसीव हो चुके हैं आज तक, क्यों? क्योंकि बैलेंस शीट एसेट की बनती है। फिर मैंने कहा आज तक मुझे पिचहत्तर हज़ार रुपये और रिसीव करना है, तो मैंने कहा टोटल एसेट्स का कंपोनेंट मेरा कितना हो गया, सिक्स एटी फाइव। आइडियली मेरे फंड में सिक्स एटी फाइव थाउजेंड ही होना चाहिए, पर सिक्स एटी फाइव थाउजेंड फंड में नहीं है, उसमें से पचास हज़ार रुपये कम है। रीजन बीइंग क्योंकि वो मैंने कमाया नहीं है। तो यही तो इक्वेशन है, एसेट्स में से लायबिलिटीज माइनस करो, you will get your fund. बात क्लियर? अगेन रिपीट कर रहा हूँ, एसेट्स में से लायबिलिटीज माइनस करूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, फंड का बैलेंस, जो कि यहाँ पे मैंने ओवरऑल आपको सिखाया है। बात क्लियर है? तो सर ये तो हो गई ओवरऑल एक बेसिक अकाउंटिंग, एक बेसिक प्रेजेंटेशन जो अभी हमने सीखी है। बट अब अगर मैं आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से लेके जाऊं तो वो कैसे गिवन होगा, ज़रा आए देखते हैं। आपने बहुत सुकून से, बहुत फोकस होके देखना है। आपको एग्जाम में ये कहेगा कि आपके रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट के अंदर, आपके रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट के अंदर, सही है जी, आपको सब्सक्रिप्शन रिसीव हुई है। सही जी, हमने तो यहाँ पे खुद निकाली थी ना चार लाख रुपए, ये रही एक दो तीन, इन दोनों को तीनों को मिला के यही थी ना चार लाख रुपए। मैंने कहा ये रहा जी, ये आपको एग्जाम में दे देगा वो। सही है जी, चार लाख रुपए रिसीट है। अच्छा, आपको तो पीछे बैक एंड पे लॉजिक दे के आऊंगा, मैं डायरेक्ट यहाँ से शुरू करता बच्चों, कभी खुदा कभी समझ ही नहीं आती बात। अब मैंने कहा आपको पीछे बैकग्राउंड है इसका कि ये चार लाख रुपए बना कैसे है, तो वो अभी मैं इसको और डिटेलिंग करता हूँ। क्या आप ये कह सकते हैं कि सर ये जो चार लाख रुपए आपको पैसे मिले हैं इसमें, मेरी इस एग्जाम्पल के अंदर, तो चार लाख रुपए के अंदर कुछ करंट ईयर का पैसा है, कुछ नेक्स्ट ईयर का पैसा है। आपके सामने ये देखिएगा सर, ये चार लाख रुपए के अंदर ये दो करंट ईयर के पैसे हैं, ये नेक्स्ट ईयर के पैसे हैं। तो ये तो मुझे ब्रेकअप पता है ना, तो क्या हम ये कंक्लूड करें कि रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट के अंदर रिसीट साइड पे अगर आपको सब्सक्रिप्शन रिसीव दिख रही है तो इट इज़ पॉसिबल कि वो इस साल के पैसे हों और इट इज़ पॉसिबल कि उसके अंदर अगले साल के भी पैसे हों। तो ये आपको मैंने फ्रेमवर्क बता दिया कि पैसे का आने का मतलब ये है कि वो पैसा आ चुका है, अब वो चाहे इस साल का हो या अगले साल के लिए आपको एडवांस मिला हो, दिस इज कैश. बात क्लियर है? पहला कॉन्सेप्ट दे दिया मैंने, करंट ईयर नेक्स्ट ईयर दोनों इसके अंदर शामिल है, हमें कोई इसमें दो राय नहीं है। आगे सुनिएगा, फिर वो आपको देगा बैलेंसेस, फिर वो आपको देगा बच्चों बैलेंसेस, सही है जी, बैलेंस शीट के बैलेंसेस दे देगा। अच्छा, अब हम कहेंगे 2022 और 2023, मैंने कहा वो आपको लिख के देगा सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल 75,000, ये आपको पता है ना 75,000 कितने मेंबर्स की थी, तीन मेंबर्स की। मैं यहाँ पे इसको मार्क भी कर लेता हूँ क्योंकि यार फ्रेमवर्क पता होना चाहिए। देखो मेरे लिए तो बहुत आसान है, मैं आपको रट्टा लगवा दूं, टक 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 हो गया सवाल। समझे तो सही कि ये रिसीवेबल जो है, this receivable is basically accrual of income that is not received. ये हमने एक रिकैप किया, आपको पता है तीन मेंबर्स थे वो, तो आपको ये पता है ना कि जो क्लोजिंग रिसीवेबल है, इनकम बन चुका है, रिसीव नहीं हुआ। बात समझिएगा, क्लोजिंग रिसीवेबल है, इनकम बन चुका है, रिसीव नहीं हुआ। अच्छा भाई ये हो गया, तो यानी मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे लिख भी देता हूँ सर इनकम बन चुका है बट रिसीव नहीं हुआ। सिंपल इज दैट. तो हमने एक लॉजिक बनाई हुई है, कैश का भी समझा दिया, कैश में जो पैसा आ रहा है आपके पास वो इस साल का भी हो सकता है, अगले साल का भी हो सकता है। रिसीवेबल में आपके पास जो क्लोजिंग आया है मतलब वो इनकम बन चुका है, रिसीव नहीं हुआ, ये हमने बेसिकली लिख लिया। अच्छा भाई, और फिर आपको वो लिख के देगा सवाल के अंदर कि आपके पास एक एडवांस सब्सक्रिप्शन है, सही है जी, पचास हजार रुपए की। You know the fact, you know the fact ये कितने मेंबर्स की है, दो मेंबर्स की है। हमें एग्जाम में पंचायत नहीं करनी, लॉजिकली समझ आना चाहिए। लॉजिक क्या है एडवांस सब्सक्रिप्शन की, लॉजिक क्या है भाई? एडवांस सब्सक्रिप्शन की लॉजिक ये है कि आपको पैसे मिल चुके हैं एडवांस में, ये इनकम होगी अगले साल की। यहाँ पे मैं लिख भी देता हूं आप लोगों के लिए, सही है, अगले साल के पैसे इस साल मिल गए तो ये अगले साल की इनकम है, इस साल की इनकम नहीं, तभी लायबिलिटी में मौजूद है। देखो अगले साल के पैसे इस साल मिल गए, इसलिए लायबिलिटी बुक कर ली या अनर्न बना दिया। ये इनकम कब बनेगी? अगले साल। तो I hope sir आपको एक ये फ्रेमवर्क पता लग गया। आए जी, अब एग्जाम में क्या करना है जरा वो देखते हैं। एग्जाम में आपको बोलेगा कैलकुलेट करके दें, बहुत फोकस होकर तो देखिएगा। एग्जाम में आपको बोलेगा कैलकुलेट subscription income, calculate करके दें सब्सक्रिप्शन इनकम। क्या बोलेगा एग्जाम में? कैलकुलेट करके दें सब्सक्रिप्शन इनकम। चलें जी, हम कैलकुलेट करके देते हैं सर सब्सक्रिप्शन इनकम, कोई मसले वाली बात नहीं है। आ जाएं जी, मैंने कहा सर इसके लिए आपको बनाना होगा एक सब्सक्रिप्शन अकाउंट, एक सब्सक्रिप्शन अकाउंट। हमने कहा जी ये रहा सब्सक्रिप्शन अकाउंट। हमने कहा अगर ओपनिंग रिसीवेबल, अच्छा देखो ये रिसीवेबल साइड है, ये रिसीवेबल साइड है, सही है जी। मैंने कहा ओपनिंग रिसीवेबल मेरा ज़ीरो था, ये रहा आपको 2022 में ज़ीरो दिख रहा है। क्लोजिंग रिसीवेबल इज मेरा सर 75,000। आप इस बात को मानते हैं, प्लीज़ सुनिएगा फोकस के साथ, क्या आप इस बात को मानते हैं कि ये जो 75,000 रुपये है, 75,000 है, ये मेरा रिसीव होने से रह गया, बट ये इस साल की इनकम है, ये इस साल की इनकम है, ऐसा ही है। चलिए जी, फिर मैंने कहा आपके पास ओपनिंग एडवांस कुछ भी नहीं है, सही है जी, और आपके पास क्लोजिंग एडवांस पड़ा हुआ है 50,000 रुपये, क्लोजिंग एडवांस पड़ा हुआ है 50,000 रुपये। ये बात हमें समझ आ गई है। अच्छा, मैंने टेक्निकली क्या किया हुआ है, अलग अलग अकाउंट बनाने के बजाय एक अकाउंट बना दिया है, एडवांस का भी और रिसीवेबल का भी, सही है जी। तो अगर आप चाहें, पहले तो आप लोगों के लिए मैं इसको अलग अलग बनाता हूँ ताकि आप लोगों को ईज रहे, आप लोगों को ईजी रहे, सही है जी। क्या मैं कह सकता हूँ कि सर मेरे पास जो सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल का अकाउंट है और मेरे पास एडवांस सब्सक्रिप्शन का अकाउंट है, इसमें ओपनिंग कुछ भी नहीं है, क्लोजिंग सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल आ गया मेरे पास सर पिचहत्तर हज़ार रुपये, इसमें ओपनिंग कुछ भी नहीं है, क्लोजिंग एडवांस आ गया पचास हज़ार रुपये। अच्छा जी, अब ज़रा बात समझिएगा, क्या मैं कह सकता हूँ कि भाई ये इसको अलग-अलग देखूँ तो ऐसे अकाउंट दिखेंगे, इसको अलग-अलग देखूँ तो ये ऐसे अकाउंट दिखेंगे, बात समझ आनी चाहिए। अच्छा, पर मैं कह रहा हूँ सर अब ऑनवर्ड्स मैं इसको एक अकाउंट बनाऊंगा टू मेक इट ईजी, अलग-अलग समझ आता है, अब इसको एक अकाउंट बनाएंगे। But before we move further आपको एक दो चीज़ें रिकॉल करवानी है, बेसिक कॉन्सेप्ट्स। <coughs> क्या आपको एक बात पता है कि मैं जितने पैसे रिसीव करूंगा तो उससे मेरा जो रिसीवेबल है वो रिड्यूस होगा। कैसे रिड्यूस होगा? पैसा रिसीव करने से, पैसा रिसीव करने से। अगेन रिपीट कर रहा हूं, पैसा रिसीव करने से मेरा रिसीवेबल रिड्यूस होता है, मेरा रिसीवेबल रिड्यूस होता है। ये रहा आपके सामने, ये रहा। देखो आप जब पैसे रिसीव करते हैं एंट्री क्या बनाते हैं? कैश डेबिट और रिसीवेबल क्रेडिट, यही होता है ना। <coughs> तो क्या मैं कह सकता हूं कि जो पैसे आप रिसीव करेंगे रिसीवेबल की मद में, तो वो आपके रिसीवेबल को रिड्यूस करेंगे, पहला कॉन्सेप्ट। अच्छा, और फिर क्या मैं ये कह सकता हूं कि मैं जितनी इनकम कमाऊंगा उससे मेरा रिसीवेबल इंक्रीज होगा। यानी मैं अगर आपसे ये कहूँ कि मेरे जो मेंबर्स हैं, मैंने कहा भाई मेरे पुराने दस मेंबर्स थे, तो मैं ये भी कर सकता था कि पहले मैं एक काम ये करूं, दस मेंबर्स का सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल बुक करूं और इनकम बुक करूं, यानी जब जब मैं इनकम कमाऊंगा मेरा रिसीवेबल इंक्रीज होगा और फिर वो रिसीवेबल रिकवर होगा। वापस रिपीट कर रहा हूं, जब जब मैं इनकम कमा लूंगा, अर्न कर लूंगा, तो मेरा क्या होगा, रिसीवेबल इंक्रीज होगा, इनकम बुक होगी। यानी हम ये कह सकते हैं कि ये जो सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल का डेबिट साइड आपको दिख रहा है, डेबिट साइड, वापस रिपीट कर रहा हूं बच्चों, फोकस होकर देखना, जो सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल का डेबिट साइड आपको दिख रहा है वो डेबिट साइड का बच्चों मतलब ये है, बहुत सुकून से समझिएगा, वो डेबिट साइड का बच्चों मतलब ये है कि मैंने इनकम कमाई है तो मेरा रिसीवेबल का राइट आया, इनकम आएगी रिसीवेबल बढ़ेगा, पैसा आएगा रिसीवेबल कम होगा। साथ साथ देखना, वापस से कह रहा हूँ, इनकम आएगी रिसीवेबल इंक्रीज होगा, क्योंकि इनकम क्रेडिट होती है और रिसीवेबल डेबिट होता है, राइट स्टेब्लिश होता है। और जैसे जैसे रिकवर करूंगा रिसीवेबल कम होगा, तो यानी सर इनकम की वजह से, कमाने की वजह से रिसीवेबल इंक्रीज होगा, पैसे आने की वजह से रिसीवेबल कम होगा। ये हो गया ये वाला अकाउंट। उस वाले अकाउंट पे चलते हैं। मैंने कहा सब्सक्रिप्शन इन एडवांस की बात कर रहे हैं। अच्छा, क्या मैं कह सकता हूं कि जब मैं एडवांस रिसीव करूंगा तो मेरी लायबिलिटी इंक्रीज होगी। जब मैं एडवांस रिसीव करूंगा तो मेरी लायबिलिटी क्या होगी? इंक्रीज होगी। कैसे एंट्री बनती है? कैश डेबिट और एडवांस सब्सक्रिप्शन क्रेडिट। वापस रिपीट कर रहा हूं, कैश डेबिट और एडवांस सब्सक्रिप्शन क्रेडिट, यही होती है ना, अभी आपके सामने मैंने बनाई थी, ये रही एडवांस वाली, ये रही एडवांस वाली, आप देखें ये वाली पचास हज़ार वाली, cash debit advance subscription credit. यानी सर मैं इस अकाउंट की मूवमेंट सिखा रहा हूं आपको, उस अकाउंट में वो फिनोमिना है, इस अकाउंट में ये फिनोमिना है। वापस से पहले रिसीवेबल पे चलते हैं। ओपनिंग रिसीवेबल, ओपनिंग रिसीवेबल का मतलब ये है कि वो लास्ट ईयर तक की कमाई है जो रिसीव नहीं हुई, फिर इस साल जो कमाया वो आपके रिसीवेबल को बढ़ा देगा, क्योंकि इस साल की कमाई आपके रिसीवेबल को इंक्रीज कर देगी। अज्यूमिंग मैं पहले सब रिसीवेबल में डालता हूँ, अज्यूमिंग बच्चों के मैं सब का सब पहले रिसीवेबल में डालता हूँ, सही है जी। इनकम क्रेडिट रिसीवेबल डेबिट, पहले अक्रूवल बुक कर लेता हूँ, फिर जब पैसा आता है तो मैं क्या एंट्री बनाता हूँ? कैश डेबिट और रिसीवेबल क्रेडिट, और क्लोजिंग बच जाता है। ये सूरत हाल है इस साइड पर, उस साइड आ जाए। जब कोई आपको एडवांस पैसे देगा बच्चों, जब कोई आपको एडवांस पैसे देगा तो आप उसकी क्या एंट्री बनाएंगे? कैश डेबिट और एडवांस सब्सक्रिप्शन क्रेडिट। यानी हम ये कह सकते हैं ना कि आपको जब पैसे एडवांस की मद में मिलेंगे तो आपकी लायबिलिटी इन्हांस होगी, क्रेडिट साइड पे आएगी, यानी कैश की वजह से आपकी लायबिलिटी इंक्रीज होगी, कैश की वजह से आपकी लायबिलिटी इंक्रीज होगी। अब उल्टा सुनो, जैसे ही अगले साल जाऊंगा तो ये जिन लोगों ने मुझे एडवांस दिया हुआ होगा वो अब मेरी कमाई बन जाएगी, क्योंकि मैं सर्विस दे चुका हूं। तो अगले साल क्या एंट्री बनेगी? अगले साल क्या एंट्री बनेगी? एडवांस सब्सक्रिप्शन डेबिट और इनकम क्रेडिट। तो क्या मैं कह सकता हूं आपका जब एडवांस रिड्यूस होगा तो क्या बुक होगी? इनकम। क्या बुक होगी? इनकम। आप खुद सोचें ना, आज आपको पचास हजार रुपये ज्यादा मिल गए, मैं कह रहा हूं इस साल आपको पचास हजार ज्यादा मिल गए ना, आपकी लायबिलिटी बढ़ गई, वो आपने वहां पार्क की, क्लोजिंग में भी आ गई। अगले साल एंट्री क्या बनेगी? एडवांस सब्सक्रिप्शन डेबिट। देखो डेबिट हो रही है ना, और किस में कन्वर्ट हो रही है? इनकम में। यहां से निकल के इनकम एंड एक्सपेंडिचर में चली जाएगी, यहां से निकल के इनकम एंड एक्सपेंडिचर में चली जाएगी। अब जरा इस फ्रेमवर्क को समझते हैं। क्या मैं कह सकता हूं रिसीवेबल के केस में वापस, क्योंकि मैं अगेन एंड अगेन रिपीट करूंगा ताकि भेजे में फिक्स हो जाए, फिर इन दोनों को मिला दूंगा। वापस सुने, क्या मैं कह सकता हूं कि रिसीवेबल के केस में, रिसीवेबल के केस के अंदर मैं इनकम एंड एक्सपेंडिचर में इनकम रिकॉर्ड करता हूं और रिसीवेबल पार्क कर लेता हूं, तो रिसीवेबल हो जाता है डेबिट, ये रहा इनकम की वजह से। इनकम कहां गई? इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में, कमाई। उससे क्या हुआ? रिसीवेबल इंक्रीज हो गया। वो ओपनिंग क्या था? लास्ट ईयर तक की कमाई थी, फॉर the year की कमाई ने आपको क्या किया? इंक्रीज किया। यहां तक बात क्लियर है। अच्छा, अब मैंने कहा मुझे कुछ पैसे मिल गए, तो मुझे जो पैसे मिल गए क्या मैं कह सकता हूं वो मेरे रिसीवेबल को रिड्यूस करेंगे, तो उसकी एंट्री क्या बनेगी? रिसीवेबल हो जाएगा क्रेडिट और कैश रहेगा कैश अकाउंट में।
और क्लोजिंग बच जाएगा। यानी सर अब मैं कंक्लूड कर रहा हूं पहले रिसीवेबल का अकाउंट। ओपनिंग रिसीवेबल आप लिखेंगे इसको, राइट डाउन करेंगे। ओपनिंग रिसीवेबल ये बता रहा है कि वो लास्ट ईयर तक की कमाई है। यहां पे लिख देता हूं भाई, ओपनिंग रिसीवेबल ये बता रहा है ये लास्ट ईयर तक की कमाई है। क्लोजिंग रिसीवेबल क्या बता रही है? ये क्लोजिंग तक की कमाई है जो कि रिसीव नहीं हुई, क्लोजिंग तक की बची हुई कमाई है जो रिसीव नहीं हुई। ये बात आपको समझ आनी चाहिए। अच्छा, ये एडवांस क्या बता रहा है आपको? ये पचास हजार रुपये ये बता रहा है कि ये आज तक मैंने एडवांस पैसे लिए हैं जो कि इनकम में कन्वर्ट नहीं हुए, जो कि इनकम में कन्वर्ट नहीं हुए। अब मैं आपसे पूछूं, आपने माइंड मैप चलाना है, मैं बोलूंगा आप सोचेंगे दिमाग में, मैं आपको कहूँ आपको एडवांस पैसे मिले तो वो जो पैसा आएगा वो आपकी लायबिलिटी को क्या करेगा? इन्हांस करेगा। तो कैश डेबिट लायबिलिटी क्रेडिट इस साइड पे आ जाएगा। अच्छा, फिर मैंने कहा अगर वही पैसे जो आपने इस साल रिसीव किए थे अगले साल क्या बन जाएंगे? इनकम। तो क्या मैं कह सकता हूं इनकम की वजह से आपका एडवांस कम हो जाएगा, क्योंकि वो एडवांस इस नो मोर एडवांस, वो इनकम में कन्वर्ट हो चुका है, बेनिफिट दे चुके हो। I hope ये दोनों अकाउंट आपको क्लियर हैं। अब मैं अगर यहां पर ऑल टुगेदर अकाउंटिंग करूं, ऑल टुगेदर सर अकाउंटिंग करूं इसकी, और मैं यहां पे कहूं मैं बना रहा हूं सब्सक्रिप्शन अकाउंट, तो ओपनिंग आपने कहा जीरो, क्लोजिंग आपने कहा पिचहत्तर हजार रुपये, ओपनिंग आपने कहा जीरो, क्लोजिंग आपने कहा पचास हजार रुपये। मैंने यहाँ पे कैश पार्क कर दिया सीधा सीधा। मैं सवाल में गया, मैंने कहा सर देखें चार लाख रुपए आपको मिला है। अच्छा अब होल्ड ऑन, होल्ड ऑन, यहाँ पे एक चीज़ समझनी है। मैं आपसे अगर एक बात पूछूं, क्या आप इस बात को मानते हैं कि रिसीवेबल का पैसा भी आएगा तो वो क्रेडिट साइड पे आएगा? अगेन भाई अगर रिसीवेबल का पैसा आएगा तो वो भी तो क्रेडिट साइड पे आएगा ना, क्यों? क्योंकि आपको पैसे मिलेंगे, रिसीवेबल होगा कम, क्योंकि ये अकाउंट दोनों को मिला दिया ना मैंने। तो वापस से रिपीट कर रहा हूँ, जो आपको, जो आपको रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट में कैश मिला है, जो आपको बच्चों रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट में कैश मिला है, तो क्या मैं कह सकता हूँ कि अगर मैं दोनों को एक बना रहा हूँ, आसानी के लिए एक बना रहा हूँ, आसानी के लिए एक बना रहा हूँ, तो क्या आप इस बात को समझते हैं, क्या आप इस बात को समझते हैं कि सर मैंने जो पैसे रिसीव किए हैं, मैं कह रहा हूँ व्हाटसोएवर किसी भी मद में रिसीव किए हूँ, अगेन कह रहा हूँ व्हाटसोएवर किसी भी मद में रिसीव किए हूँ, वो कैश मेरे रिसीवेबल को कम करेगा। तो आपका तो सवाल का जवाब ये होना चाहिए मेरा कि सर आप ये भी तो बताएं कि हो सकता है वो एडवांस के पैसे हों। अगेन सुनो, अगर एडवांस के पैसे हैं तो वो तो क्रेडिट साइड पे आपकी लायबिलिटी को क्या करेंगे, इंक्रीज करेंगे। यानी जब मैंने इसको मिला दिया तो कैश सब्सक्रिप्शन के नाम पे जो रिसीव हो रहा है this is equivalent, या तो वो एसेट को कम कर रहे होंगे या लायबिलिटी को इंक्रीज कर रहे होंगे, एडवांस को इंक्रीज कर रहे होंगे। बात क्लियर है? अगेन रिपीट कर रहा हूं, जो मैंने अभी यहां पर आपके सामने हरकत की हुई है, this is indicating, this is indicating कि भाई आपने जो पैसा रिसीव किया हो सकता है वो आपके रिसीवेबल की रिकवरी हो, जो कि पहले आपने अक्रूवल बुक किया होगा, और हो सकता है कि आपने एडवांस पैसा रिसीव किया हो। भाई जो भी केस है वो पैसा तो आएगा क्रेडिट साइड के ऊपर ना, चाहे वो रिसीवेबल को कम कर रहा हो और या तो आपको पैसे एडवांस में मिले हो क्योंकि वो आपकी लायबिलिटी को एनहांस करेगा। तो मैंने बिल्कुल इंसानों की तरह पूरे पैसे उठा के यहाँ रख दिए। इसमें कोई मसला? सर नो मसला। आगे सुने, अब मैं ये कह सकता हूं कि भाई ये जो पैसे रिसीव हुए हैं, ये जो पैसे रिसीव हुए हैं, अगर इसमें कोई ओपनिंग एडवांस होता, इसमें अगर कोई ओपनिंग एडवांस होता तो वो ऐड हो जाता, क्योंकि हम यहाँ पे क्रेडिट साइड की बात कर रहे हैं। तो मैंने कहा सर ओपनिंग ज़ीरो है, इसमें चार लाख रुपए प्लस किया जो रिसीव्ड है, और इसमें पिचहत्तर हजार रुपए का अक्रूवल भी प्लस कर दिया जो कि मुझे पीछे पता है कॉन्सेप्ट वाइज कि वो इनकम थी। अच्छा, इसमें से आप क्या करेंगे, इन तीनों के सम में से जो कि अभी four seventy five thousand आ रहा है, जो कि अभी four seventy five thousand आ रहा है, इन तीनों के सम में से आप ये ओपनिंग माइनस कर देंगे, आप ये ओपनिंग माइनस कर देंगे। अच्छा, ओपनिंग माइनस करने की लॉजिक है, क्योंकि ये तो बैलेंसिंग फिगर अकाउंट बना रहा हूँ ना मैं। ओपनिंग माइनस करने की लॉजिक ये है कि जो ओपनिंग रिसीवेबल है वो पिछले सालों की इनकम है, तो आप इसमें से वो हटा देंगे। अच्छा, फिर ये जो पचास हजार है इसमें से ये पचास हजार भी आप हटा देंगे, इसमें से ये पचास हजार भी हटा देंगे, तो आपको क्या मिल जाएगी, इस साल की इनकम। तो क्या मैं कह सकता हूं कि सर अगर मेरे पास four seventy five thousand में से मैं ज़ीरो माइनस करूं और पचास हज़ार माइनस करूं तो मेरे पास इनकम कितनी आ गई, फोर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। वापस समझें, इस अकाउंट को मैंने किया क्या, एक कॉम्बिनेशन ऑफ अकाउंट बना दिया, just to make your life easier. Again कहता हूं भाई, मैंने कहा आपको पहले मैंने अलग अलग कॉन्सेप्ट दिया, सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल का, सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल का और एडवांस सब्सक्रिप्शन का। मैं कह रहा हूं कि अगर मैं, मैं कह रहा हूं कि अगर मैं बच्चों ऑल टुगेदर तमीज से अकाउंटिंग करता तो क्या मेरे पास सत्रह मेंबर्स थे, अलग ऑल्टरनेटिव अकाउंटिंग बता रहा हूं, मेरे पास सत्रह मेंबर्स थे तो मैंने क्या किया होगा सर, मैंने टेक्निकली यहां पे सत्रह मेंबर्स की सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल डेबिट और सब्सक्रिप्शन इनकम क्रेडिट कितने से बुक की होगी, seventeen into seventeen into twenty five thousand. अच्छा, seventeen into twenty five thousand आ गया चार लाख पच्चीस हजार। ऐसा ही है, मैंने कहा ये मैंने अक्रूवल बुक कर लिया होगा, अक्रूवल बुक कर लिया होगा। इसमें से आपको पता है आपको पैसे कितने मिल गए। आपने कहा सर मुझे पैसे मिले cash debit subscription receivable credit कितने लोगों के, सर आपने कहा चौदह लोगों के। सर तीनों तीन ने तो पैसे ही नहीं दिए, तो क्या मैं कह सकता हूं कि सर मैंने चौदह इंटू ये किया, प्लीज सुनिएगा, चौदह इंटू पच्चीस हजार किया तो मैंने कहा ये आ गया तीन लाख पचास हज़ार। मैंने कहा ये आ गया तीन लाख पचास हज़ार। सही जी, ये तीन लाख पचास हज़ार रुपये का सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल आपको कम हो गया। सर आपको तो यहाँ पे चार लाख रुपये दिख रहा है, यहाँ पे चार लाख रुपये दिख रहा है, तो बेटा बाकी एडवांस भी तो मिला है। तो हमने क्या कहा होगा, कैश डेबिट। अच्छा क्या ये बात मानते हो कि तीन लोगों का रिसीवेबल रह गया, तो चार पच्चीस में से ये तीन पचास माइनस करो, देखो पिचहत्तर हज़ार आ गया, पिचहत्तर हज़ार का क्लोजिंग बच गया आपके पास। पर अगर मैं ऑल टुगेदर आगे एक बात कहूँ, अगर मैं ऑल टुगेदर आगे एक बात कहूँ, आपको एडवांस भी मिला है, तो आपने एडवांस की क्या एंट्री बनाई होगी सर? कैश डेबिट कितने से सर? पचास हज़ार रुपये से। ये दो मेंबर्स का पच्चीस हज़ार रुपये का आपको एडवांस मिला है, सही जी। और एडवांस सब्सक्रिप्शन क्रेडिट कितने से भाई? पचास हज़ार रुपये से। तो मैंने कहा sir cash debit advance subscription credit अगर पचास हज़ार रुपये से आपका हो गया, तो क्या आप इस बात को मानते हैं कि इस चार लाख रुपए के अंदर ये चार लाख रुपए भी शामिल है, ये पिचहत्तर हज़ार रुपये का जो आपका रिसीवेबल है ये शामिल नहीं है। यानी सर इस चार लाख रुपए का अगर मैं ब्रेकअप बनाऊं तो इस चार लाख रुपए के पैसे के अंदर क्या आप मानते हैं कि आपको इस साल के तीन पचास मिले और अगले साल के, अगले साल के पचास हज़ार रुपये मिले। ये पचास हज़ार रुपये देखिए आपको क्लोजिंग एडवांस में दिख रहा है क्योंकि ये इस साल की इनकम नहीं है, तो मैंने उसको अलग से रख लिया, और जो बाकी पचहत्तर हज़ार रुपये वो अक्रूवल है। पर देखो अगर इस शॉर्टकट अप्रोच पे जा रहा हूँ तो मैंने सिंपल किया क्या, मैंने सिंपल किया ये, मैंने बोला कि भाई जो पैसे आ गए वो यहाँ रख दो। अब जो पैसे आपके पास आए हैं, मैंने सिंपली क्या किया, या तो उससे रिसीवेबल कम होगा या तो उससे एडवांस इंक्रीज होगा। मैंने कहा दोनों केसेस में एक अकाउंट कर लो ना, अलग-अलग करने की नीड ही नहीं है। तो जो भी पैसा आया आपने क्रेडिट साइड पे फेंक दिया। Credit is represented by whether it is decreasing your receivable और whether it is increasing your advance subscription. यहां तक बात समझ आ गई। फिर मैंने कहा, फिर मैंने कहा कि भाई ये चार लाख रुपए रिसीव हुआ है, इसके अंदर तो अक्रूवल है ही नहीं, क्योंकि अक्रूवल भी तो इनकम है ना, बेनिफिट तो दे चुका हूं। तो मैंने ये देखें ये अक्रूवल को क्लोजिंग में रख दिया, जो कि होना भी चाहिए क्योंकि ये हो चुका होगा, ये अकाउंटिंग हो चुकी होगी, अब इनकम पे काम कर रहे हैं। तो मैंने कहा चार लाख रुपए प्लस पिचहत्तर हजार की इनकम होनी चाहिए थी जो कि कैश में नहीं है, तो मैंने पिचहत्तर ऐड कर दिया। और मैंने कहा अगर कोई लास्ट ईयर का एडवांस होता है इस साल के लिए तो वो भी तो इस साल इनकम बनेगा, ओपनिंग भी ऐड कर दो। तो इन तीनों को ऐड किया तो चार पिचहत्तर बना। मुझे याद आया हो सकता है कि लास्ट ईयर का कोई रिसीवेबल हो, लास्ट ईयर का, तो वो जो लास्ट ईयर का रिसीवेबल है वो तो इस साल की इनकम नहीं है ना, वो तो लास्ट ईयर तक की इनकम होगी, तो उसको हटा दो। फिर मैंने कहा जो अगले साल के पैसे मिले हुए हैं उसको हटा दो, that is closing advance. तो मेरे पास बच गया कितने की इनकम, चार लाख पच्चीस हजार रुपए की इनकम। तो sir this was all about a basic concept of how to calculate income, how to calculate income. सही जी। अच्छा ये तो हो गया एक यहां तक का कॉन्सेप्ट कि इनकम आप बैलेंसिंग फिगर कैसे निकालेंगे। पर अगर मैं ऑल टुगेदर आपको एक बेसिक इलस्ट्रेशन कराऊं, सही जी, ताकि आपको एक चीज समझ आए।
ताकि आपको एक चीज़ समझ आ जाए, ताकि फिर हम इसको कंक्लूड करें। मैंने कहा सर देखें सवाल इस तरीके का अच्छा ये पूरे सवाल का एक चंक है, पूरे सवाल का बच्चों एक चंक है। क्या मैं कह सकता हूँ, देखो इसमें सर 31 दिसंबर 2019 पे क्लब के पास सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल था सोलह हज़ार रुपये का, एन ए एडवांस था चार हज़ार रुपये का, सही है जी। ये हो गई 19 की बात, ये हो गई 19 की बात। तो मैंने कहा सर आए जी अकाउंट बनाते हैं। मैंने कहा सर अब मैंने यहाँ पे एक अकाउंट बनाया, subscription account, opening receivable opening advance. वो क्या कह रहा है, आपके पास ओपनिंग रिसीवेबल कितना है, सोलह हज़ार का। क्या इस बात को मानते हो कि ये सोलह हज़ार पे लास्ट ईयर तक की इनकम है, इस साल रिसीव, यानी इस साल की इनकम नहीं, इस साल मैक्सिमम रिसीव हो सकती है, सही है जी। आगे फिर मैंने कहा कि सर आपके पास चार हज़ार रुपये ये लास्ट ईयर रिसीव हो चुके होंगे, इस साल इनकम बनेंगे, यानी दोनों में फ़र्क है। ओपनिंग रिसीवेबल ये कह रहा है कि ये लास्ट ईयर तक की कमाई है, अक्रूवल बुक करके इनकम बुक हो चुकी होगी, रिसीव नहीं हुए, और चार हज़ार रुपये रिसीव हो चुके होंगे जो कि इनकम में कन्वर्ट नहीं हुए होंगे, ये एडवांस है। अच्छा भाई आगे वो बोले ड्यूरिंग the year club ने सब्सक्रिप्शन रिसीव की है दो लाख आठ हज़ार की, सही है जी। तो मैंने कहा भाई अगर सब्सक्रिप्शन रिसीव की हुई है दो लाख आठ हज़ार रुपये की, टू लाख एट थाउजेंड की, तो क्या मैं कह सकता हूँ, क्या मैं कह सकता हूँ कि इस पैसे के अंदर, इस पैसे के अंदर, अब कंक्लूड कर रहे हैं बच्चों, इस पैसे के अंदर मेरे पास हो सकता है लास्ट ईयर की रिकवरी हो, हो सकता है कि करंट ईयर के पैसे हों, सही है जी, हो सकता है कि नेक्स्ट ईयर का एडवांस हो। जो भी है वो क्रेडिट पे ही आना चाहिए था। देखो अगर पैसे रिसीव हुए हैं तो किस मद में रिसीव होंगे, रिसीवेबल की रिकवरी होगी, रिसीवेबल की रिकवरी होगी, या तो अगले साल का एडवांस होगा तो भी लायबिलिटी को बढ़ाएगा, या तो करंट ईयर के पैसे होंगे तो वो इनकम में बुक हो जाएगा। ये बात अगर बोल रहा है इसमें, इसके अंदर ten four hundred was related to 2021, यानी इसके अंदर वो कह रहा है कि आपको 2021 के लिए कितने पैसे दिए गए हैं, दस चालीस, दस चार सौ, तो आपको ये क्लोजिंग लायबिलिटी में रखने हैं क्योंकि ये लायबिलिटी होगी, ये इनकम नहीं है इस साल की। तो वो कह रहा है जो आपको पैसे मिले हैं आपको उसको क्लोजिंग लायबिलिटी में रखना है, तो हमने क्या दस हज़ार चार सौ रख दिया है यहाँ पर, पैसे तो रिसीव हुए ना, तो एंट्री क्या बनेगी, cash debit advance subscription credit, और वो एडवांस सब्सक्रिप्शन जब यूज नहीं हुई तो क्लोजिंग में आ जाएगी, बट ओपनिंग जो चार हज़ार है वो इस साल इनकम बनेगी। आगे फिर बोल रहा है there were four members who had not paid subscription for 2020, यानी इस साल की बात कर रहे हैं 20 की, जिसमें से 1600 पर पर्सन है। तो मैंने कहा भाई ये जो 1600 पर पर्सन है और कितने ये लोग हैं भाई, चार लोग हैं, तो क्या मैं कह सकता हूँ कि सही है भाई, समझ आती है बात कि ये जो चार लोग हैं इन्होंने पैसे नहीं दिए, बट इनकम तो है ना, कमाया तो है ना मैंने, इन्होंने बेनिफिट्स लिए हैं, तो मैंने कहा मैं इसका अक्रूवल बुक कर लेता हूँ क्लोजिंग में डाल के।
तो मैंने कहा ये आ गया छः हज़ार चार सौ। अच्छा अब अगर मैं आपसे ये कहूँ कि चार हज़ार plus two zero eight triple zero छः हज़ार चार सौ कुल मिला के, कुल मिला के ये तीनों की अमाउंट बनती है two one eight four hundred. अच्छा मैं आपको ये बता देता हूँ two one eight hundred four hundred क्या बना है, two one eight four hundred. ये वाली अमाउंट इन तीनों का सम है जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ। इसमें मैं करने ये लगाऊं कि मैं कह रहा हूं कि भाई 6400 अक्रूवल है, ये भी इनकम बनेगा। जो पैसे रिसीव किए हैं अभी अज्यूम कर रहा हूं पूरी इनकम बनेगा, और जो लास्ट ईयर का एडवांस था वो इस साल इनकम बनेगा। मैंने तीनों को ऐड कर लिया। अब मैंने क्या कहा, इसमें से अगर मैं 16,000 माइनस करूं, इसमें से अगर मैं सोलह हज़ार रुपये माइनस करूं, सर माइनस क्यों कर रहा हूं, क्योंकि ये लास्ट ईयर तक की इनकम है, फॉर the year निकाल रहे हो ना आप, तो आप ओपनिंग को हटा दो। और फिर आपने कहा आप इसमें से दस हज़ार चार सौ हटा दो क्योंकि ये अगले साल के पैसे हैं। तो क्या मैं कह सकता हूँ कि भाई मैं इसमें से सोलह हज़ार हटाऊँ और दस हज़ार चार सौ हटाऊँ, तो ये आ गया one lakh ninety two thousand. तो सर हमारे पास यहाँ पर सब्सक्रिप्शन इनकम जो आ रही है वो आ रही है वन नाइन्टी टू थाउजेंड की। तो I hope this is clear. तो सर सिंपली हमें करना क्या है, एक सब्सक्रिप्शन अकाउंट बनाना है, opening receivable, opening advance, closing receivable, closing advance. जो पैसे आएंगे वो तीन मद में आएंगे, या तो वो रिकवरी होगी, या तो करंट ईयर के ही पैसे होंगे, या तो एडवांस सब्सक्रिप्शन के पैसे होंगे, जो भी ये क्रेडिट साइड पे आएगा। बात क्लियर है? इस क्रेडिट साइड के कैश के अंदर आप क्लोजिंग अक्रूवल ऐड करें क्योंकि आप कहेंगे ये भी तो इनकम बनानी है। ओपनिंग एडवांस ऐड करें क्योंकि वो इस साल इनकम बननी थी। इसमें से लास्ट ईयर का क्लोजिंग हटा दें क्योंकि वो लास्ट ईयर तक की इनकम थी, तो हो सकता है इस पैसे में लास्ट ईयर के पैसे भी आए हों, आपने वो हटा दिया। और फिर हो सकता है कि इस पैसे में अगले साल का एडवांस आया वो भी हटा दें, तो जो बच गया वो इस साल की इनकम है। बात क्लियर है? होमवर्क आ जाएगा, करिएगा। जज़ाकल्लाह।